दोस्तो आजन जाने की कैसे विच्चितर बंदर के बारे में जिसके बारे में ना तो आपने कभी देखा होगा और ना ये उसके बारे में सुना होगा तो दोस्तो आजन जाने के स्पाइडर मंकी के बारे में स्पाइडर मंकी जो पूरी दुनिया में सिर्फ सेंटरल और साउथ अमेरिका और मेक्सिको के कुछ शेहरों में पाया जाता है और वहाँ पर स्पाइडर मंकी की डोडल साथ प्रगार की प्रजातिय पाया जाती है और जे स्पाइडर मंकी इसलिए कहा गया है क्योंकि वे पेडों की डालियों को अपने पूँच और अपने शरीर के शाहरे पकड़ते हैं और ठीक ऐसी विशिष्टाय हमें स्पाइडर में भी पाई जाती है और स्पाइडर मंकी के पास अंगूटा नहीं होता उनके पास सिफ चार उंगलिया ही होती है और पिछले कुछ सालों से स्पाइडर मंकी के संग्या धिरे धिरे कम होती जा रही है किकी इंसानों की वनों के कटाई उसके मास के लिए शिकार करना और गयर काणिन तरीकों से दूसरे शहरों में उसे बेचना और वेग्यानिकों के अनुसार स्पैडर मंकी को एक आर्बोरियल एनिमल माना गया है मतलそれは प्राणी जो अपना ज़्यान जिवन ज़्अड़ों पर ही बिटाता है और इसके अलवा स्पैडर मंकी को एक अन दिय उडिय और अनिमल भी माना गया है मतलब वह प्राणी जो दिन में सक्रिया रहता है और रात को सोता है और स्पाइडर मंकी ज़्यादतर ग्रूप से पाए जाते हैं जिनके ग्रूप को ट्रॉप्स कहते हैं स्पाइडर मंकी एक सर्वहारी प्राणी है और स्पाइडर मंगी 90 प्रतिशत फ्रूट्स और फ्लावर्स को भी कंजूम करते हैं और वे कभी कबार एक्स और इंसक्स को भी कंजूम करते हैं और जंगलों में स्पाइडर मंगी का शिकार्थ ज्यादतर जगवार्स और स्नेक्स करते हैं और फीमेल स्पाइडर मंकी जो हर 3-4 साल में एक बच्चे को जनम देती है जिसका प्रेगनेंसी पेर तक्रीबन 7 महीने का होता है और उन बच्चों को सेक्शुली मेचर होने के लिए तक्रीबन 4-5 साल लगता है स्पाइडर मंकी की हाइट और वेट नेरबर करता है उनकी प्रजाती के ऊपर लेकिन एक एवरेज स्पाइडर मंकी के लंबाए तक्रीबन 2 फिट तक हो सकती है और वेथ तक्रीबन 6 किलोग्राम से भी अधिक हो सकता है और जंगुलों में स्पाइडर मंकी तक्रीबन 25 साल त ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें क्योंकि हम इसी तरह से अनिमल्स के बारह में जानकर देते रहते हैं और यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बता है एंड येस फ्रेंड्स टेंक्स वर वाच